नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका TGtpgtart के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं अम्बरीश शुक्ला। एक दो तीन दिन से व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर एक चीज़ घूम रही है, बहुत तेज़ी से घूम रही है कि जो TGT और PGT के आने वाली परीक्षाएँ हैं उनसे पहले आपको टीईटी परीक्षा पास करनी होगी। तो इस वीडियो में मैं आपके सारे संदेह दूर कर दूंगा कि उन खबर को लेकर के सच्चाई क्या है, क्या होने वाला है, क्या ऐसा कुछ प्लान हो रहा है और अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो उसका इम्प्लीमेंटेशन कब से होगा। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिए, मैं पूरी बातचीत करके आपको बताऊंगा कि क्या होता है और अगर हो अगर होगा भी तो कैसे लागू होगा, ठीक है ना। पूरी बातचीत करेंगे, लेकिन कोई कन्फ्यूजन आज से नहीं रहेगा आपके लिए। और सबसे पहली बात कि कोई पैनिक क्रिएट नहीं करना है, अभी कोई तुरंत से बदलाव नहीं होने जा रहा है। पहली बात तो ये नोट कर लीजिए आप। तो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप लाइक कर दीजिए। और एक और बात, जो लोग कला विषय की तैयारी कर रहे हैं TGT, PGT या एलटी ग्रेड की, उनके लिए मैं बता दूं कि हर सुबह आठ बजे मैं लाइव आता हूं, क्वेश्चन आंसर करवाता हूं और हर रात नौ बजे मैं आपको लाइव मिलता हूं, बातचीत करता हुआ कला के किसी विशेष टॉपिक पर। तो जो साथी कला की तैयारी कर रहे हैं, कला विषय से तैयारी कर रहे हैं, वो ज़रूर जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, कोई भी अपडेट होगा तो आपको मिल जाएगा। अब बात करते हैं टीईटी पर। टीईटी यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। अभी तक स्थिति ये है कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट को केंद्र सरकार और राज्य सरकार करवाती हैं। इनका प्रयोग किया जाता है प्रा-, प्राइमरी यानी कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में और जूनियर यानी कि कक्षा एक से लेकर के कक्षा आठ तक के जो अध्यापक बनते हैं उनके परीक्षा में टीईटी अनिवार्य है। टीईटी पास करना होता है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट को पास करना होता है और ये व्यवस्था दो हज़ार ग्यारह से लागू है। अब सवाल ये उठता है कि क्या माध्यमिक और जो है माध्यमिक से ऊपर किसी भी भर्ती में टीईटी लागू हो सकता है, और अगर होगा भी तो कैसे होगा। देखिए, कक्षा एक से लेकर के कक्षा आठ तक की जो अध्यापक भर्ती परीक्षाएं होती हैं उसमें कॉमन सब्जेक्ट होते हैं, सारे सब्जेक्ट कॉमन होते हैं। भाषा को लेकर के अलग-अलग होता है तो भाषा का अलग से पेपर भी टीईटी में होता है। जब TGT या PGT में टीईटी लागू करने की बात आएगी तो सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा होगा कि आप इसे कैसे करवाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो विषय हैं वो स्पेसिफिक हैं। कोई मैथ से TGT की तैयारी कर रहा है, कोई साइंस से कर रहा है, कोई कला से कर रहा है, कोई अंग्रेजी से कर रहा है, कोई हिंदी से कर रहा है, कोई इतिहास से कर रहा है।
अब सवाल ये उठता है कि जो एलटी ग्रेड का पेपर होता है उसमें जो तीस प्रश्न जीएस के आते हैं, उस प्रकार से एक टी जो है एक टीटी की परीक्षा ली जा सकती है। अभी जो खबर वायरल हो रही है, जिसको लेकर के मैं वीडियो बना रहा हूँ, वो खबर इसलिए नहीं है कि TGT में लागू होने जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। अभी एनसीटीई ने हर राज्य से टीईटी का ब्यौरा मांगा है कि उनके यहाँ कितने टीईटी लोग पास हैं, कितने अभी ऐसे हैं जो टीईटी पास बैठे हैं और उनको नौकरी नहीं मिली, कितने को नौकरी मिल गई है, यानी कि एक जानकारी उन्होंने मांगी है। और जो ये सूत्र होते हैं ना समाचारों के, ये कुछ ज़्यादा सोच लेते हैं और इनका काम होता है कि जल्दी से जल्दी कोई अपना खबर चलाने के लिए एक पैनिक क्रिएट करने का प्रयास किया जाए। देखिए, अगर आने वाले समय में टी TGT या पीजीटी में टीईटी लागू भी होता है तो कम से कम दो से तीन साल तो ये लागू नहीं होने जा रहा है, क्योंकि उसका एक रूपरेखा तैयार करना होगा, उसकी एक गवर्निंग बॉडी होगी जो उसको करवाएगी, और वो सब अभी कुछ नहीं हुआ है, कोई भी नोटिफिकेशन नहीं जारी हुआ है। तो कम से कम तीन साल तो कुछ नहीं होने जा रहा है। तो आगामी जो TGT, PGT, एलटी ग्रेड की भर्तियां हैं उसमें टीईटी नहीं होगा, ये एकदम लिख के ले लीजिए, मेरा वीडियो रिकॉर्ड कर लीजिए, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ। हाँ, अगर दो तीन साल में के भीतर अगर जो है सरकार ये बना लेती है, गवर्निंग बॉडी बना लेती है, पूरा प्रारूप तैयार कर लेती है, तो हो सकता है कि भविष्य में टीईटी लागू हो जाए इसमें भी। लेकिन वहाँ भी आपको पैनिक क्रिएट करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यदि आप सब कुछ तैयार कर लेंगे तो टीईटी भी आपका तैयार हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि वो मंगल ग्रह के लोग आकर के पास करते हैं या कोई उसमें बहुत ज़्यादा इफर्ट लगता है, वो भी आप बहुत आसानी से पास कर सकते हैं, ठीक है ना। तो कोई पैनिक क्रिएट नहीं करना है, अपने पढ़ाई में लगे रहिए, अपने विषय की पढ़ाई करिए। टीईटी उटी का सिलेबस मत पढ़िएगा, वो आपके टाइम की बर्बादी होगी। हाँ, अगर आप जो है प्राथमिक और जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, that is good, तो आप तैयारी जो है टीईटी पढ़िए। बट यदि आप TGT के लिए टीईटी पढ़ना शुरू करते हैं तो ये मूर्खता होगी, ऐसा आपको नहीं करना है। जब भी कोई ऐसी अपडेट आएगी मैं ज़रूर आपको बताऊंगा। तो फिर आखिरी में एक बार आपसे कहता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, खासकर कला विषय के साथीगण हमारे, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।